नमस्कार एंड हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर योगेंद्र और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel doctor Yogendra Bola and health tips. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Vitamin D की कमी जब हमारे शरीर में हो जाती है तो इसका treatment कैसे होना चाहिए, कौन से ऐसे इंजेक्शन्स हैं और कौन सी ऐसी दवाइयाँ हैं जिन्हें लेने से हम Vitamin D की कमी हमारे शरीर में दूर कर सकते हैं, उनका डोज क्या होना चाहिए, किस तरह से लेना चाहिए, उनके क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, उनके ओवरडोज डोज से क्या दिक्कत हो सकती है, ये सारी बातें सिंपल लैंग्वेज में इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इसलिए इस वीडियो को काफ़ी कृपया अंत तक देखते रहिएगा। दोस्तों, Vitamin D की कमी हो कैसे जाती है इस बारे में भी जानना ज़रूरी है। आजकल हम हमारे घरों के अंदर कैद हो जाते हैं, एसी रूम्स में, ऑफिसों में एसी रूम्स में कैद हो जाते हैं, गाड़ियों में एसी में कैद हो जाते हैं, तो हम इंडोर्स ज़्यादा रहने लग गए, हम हमारे शरीर को धूप नहीं लगने देते, सनलाइट से दूर रहने लग गए। दोस्तों, ये Vitamin D हमारे शरीर को जब धूप लगती है, सनलाइट लगती है, सनलाइट के कांटेक्ट में आते हैं, तब Vitamin D हमारे शरीर में, हमारे स्किन के अंदर बनता है दोस्तों। इसलिए धूप की कमी की वजह से, सनलाइट एक्सपोजर की कमी की वजह से Vitamin D की कमी होने लग गई है। दोस्तों, तीन इंपॉर्टेंट लक्षण सिर्फ आपको ध्यान रखने हैं जिनसे आपको ये संकेत मिल जाएगा कि हो सकता है कि हमारे शरीर में Vitamin D की कमी होने लग गई है। पहले जो इंपॉर्टेंट संकेत है, लक्षण है, वो है बोन पेन्स। बोन यानी कि आपकी जोड़ों में, आपके हड्डियों में, मांसपेशियों में दर्द होना, पहला इंपॉर्टेंट लक्षण। दूसरा इंपॉर्टेंट लक्षण ये है कि थकान रहना, हर वक्त टायर्ड फील होना, यानी कि हमेशा आपको सुस्ती, फटीग लगेगा, हिम्मत नहीं रहेगी, all the time feeling tired, थकान महसूस करना, ये दूसरा इंपॉर्टेंट लक्षण है दोस्तों। और जो तीसरा इंपॉर्टेंट लक्षण है जो Vitamin D की कमी की ओर इशारा करता है वो है लो इम्यूनिटी, यानी कि इस वजह से आपको बार-बार इन्फेक्शंस होंगे, कभी जुकाम, कभी खांसी, कभी और भी इन्फेक्शंस। दोस्तों, कोरोना वायरस के अंदर भी उन लोगों को ज़्यादा कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन ने प्रभावित किया है, परेशान किया है, जिन लोगों में Vitamin D की कमी थी, क्योंकि Vitamin D हमारे शरीर के अंदर बहुत एक इम्पॉर्टेंट विटामिन किया काम करता है, एक हार्मोन जैसा काम करता है, जिस वजह से हमारा शरीर का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग रहता है। तो दोस्तों, ये तीन इंपॉर्टेंट लक्षण ध्यान में रखिए और इस Vitamin D की कमी को दूर करना बहुत ज़रूरी है। Vitamin D की कमी ज़्यादातर देखी जाती है, ज़्यादा देखी जाती है। तो जो सबसे पहला कारण है डाइटरी इंटेक, जिनका ऐसा हो कि जिसके अंदर Vitamin D हमको नहीं मिले। दोस्तों, नॉर्मली वेजिटेरियन डाइट से Vitamin D की बहुत ही कम मात्रा में शरीर को पूर्ति होती है, इसलिए ये जो Vitamin D लेवल्स है ये काफ़ी सारी फिश में, कई तरह के मच्छियों में, और एग योक में, यानी कि जो एग का पीला हिस्सा होता है, उसके अंदर Vitamin D के लेवल्स अच्छे होते हैं। इसलिए जो लोग वेजिटेरियन है, प्योरली वेजिटेरियन हैं, जो फिश नहीं खाते, एग्स वगैरह नहीं खाते, उनके अंदर Vitamin D की कमी देखने मिलती है। दूसरा, जो एल्डरली हैं, ओल्ड एज पीपल हैं, और छोटे बच्चों में स्मॉल चिल्ड्रन, तो छोटे बच्चे और एल्डरली, इन लोगों में Vitamin D की रिक्वायरमेंट शरीर में ज़्यादा होती है, तो इन लोगों में भी कमी देखने मिलती है। तीसरा कारण है कि एक inability to get sun exposure, ये तो हमने पहले ही बताया, जिन लोगों को धूप नहीं मिलती उन लोगों में तो Vitamin D की कमी होनी होनी, इसलिए आजकल ज़्यादातर इंडियंस में मोर देन 50-70% लोगों में Vitamin D की कमी पाई जाती है। चौथा कारण है कि अगर आपका किडनी सही काम नहीं कर रहा है, दोस्तों किडनी Vitamin D जो हमारे शरीर में होता है उसको एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट करता है। तो कई बार क्या करता है, शरीर में Vitamin D हमने धूप से ले लिया परंतु वो एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट नहीं हो पा रहा, तो Vitamin D भी अगर सही तरह से काम नहीं कर रहा है दोस्तों तो भी किडनी सही तरह से काम नहीं कर रहा है, Vitamin D को एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट नहीं कर रहा है, तो भी Vitamin D की कमी हो सकती है। तो दोस्तों ये मोटे मोटे तीन चार कारण हैं, इन वजह से लोगों में Vitamin D की कमी हो जाती है। दोस्तों जब ब्लड टेस्ट से ये मालूम पड़ जाए कि Vitamin D के लेवल्स आपके शरीर में काफ़ी लो है, तो उस वक्त डॉक्टर्स इस्तेमाल कर सकते हैं इंजेक्शन Arachitol. ये दोस्तों दो स्ट्रेंथ में आते हैं, एक तो थ्री लाख और एक सिक्स लैक्स। ये कॉस्ट उसकी कीमत नहीं है, बट उसके अंदर कितने इंटरनेशनल यूनिट्स है, कितनी दवाई की स्ट्रेंथ है वो है। इंजेक्शन तो सिर्फ चालीस पचास रुपये का आता है, काफ़ी सस्ता treatment होता है दोस्तों Vitamin D के कमी को दूर करने के लिए। तो injection Arachitol three lakh international units, एक स्ट्रेंथ तो ये है, और दूसरा है सिक्स लाख इंटरनेशनल यूनिट्स, ये आईएम लगता है यानी इंट्रामस्कुलर। <clears throat> दोस्तों जब कमी काफ़ी कम हो शरीर के अंदर, Vitamin D लेवल्स काफ़ी कम हो, तब डॉक्टर्स ये सजेस्ट करते हैं कि आप एक इंजेक्शन शुरुआत में लोडिंग डोज पे लगवा लें, और बाद में दूसरे ऑप्शंस हैं जैसे कि Vitamin D के सॉल्यूशन आता है, ओरल सॉल्यूशन, ये आप छोटे सा सिरप देख रहे हैं, इसको सीधा आपको पीना है, Kalzin nano vitamin D oral solution. तो बाद में मेंटेनेंस डोज यानी कि बाद में अगर जब Vitamin D का इंजेक्शन लग जाएगा तो बॉडी के अंदर लेवल्स काफ़ी जल्दी नॉर्मलाइज हो जाएंगे। और फिर दूसरे ऑप्शंस होते हैं Vitamin D ओरल सोल्यूशन, ये मैंने आपके हाथ में मैंने ले रखा है, ये आप देख रहे हैं कैल्जिन ओरल सोल्यूशन, इसको सिर्फ आपको खोलना है और सीधा पीना है, प्रिफरेबली आफ्टर मील्स यानी खाने खाने के पश्चात। खाना खाने के पश्चात इसलिए एडवाइस करते हैं क्योंकि Vitamin D दोस्तों ये फैट सॉल्युबल विटामिन है, यानी कि अगर खाने के अंदर कुछ फैट्स हो तो ये बॉडी के अंदर जल्दी एब्जॉर्ब होकर हमारे शरीर के अंदर स्टोर हो जाता है।
इसलिए खाने के पश्चात वैसे बिफोर मील्स भी ले सकते हैं और आफ्टर मील्स भी ले सकते हैं, पर खाने के पश्चात डॉक्टर्स कुछ एडवाइस करते हैं। तो विटामिन डी ओरल सोल्यूशन, दूसरे विटामिन डी के टैबलेट्स भी आते हैं, chewable tablets. Vitamin D oral solution, tablets और सैचेट्स भी आते हैं जिनको दूध में मिला के पीना होता है। ये इनका जो स्ट्रेंथ है, इनका जो पावर होता है वो है sixty thousand international units. Injection तो हमने आपको बताया था, दो स्ट्रेंथ में आते हैं, थ्री लैक्स और सिक्स लैक्स। और जो सोल्यूशन है विटामिन डी च्यूएबल टैबलेट है और सैचेट्स है, इनका स्ट्रेंथ होता है सिक्सटी थाउजेंड इंटरनेशनल यूनिट्स। दोस्तों, विटामिन डी का जो नॉर्मल डोज हमारे शरीर में है, जो लेवल्स होना चाहिए वो है 20 नैनोग्राम्स, यानी 20 नैनोग्राम से लेके 50 टू 60 नैनोग्राम्स तक, यानी कि बीस के ऊपर ही होना चाहिए विटामिन डी का जो लेवल। अगर 20 से नीचे है तो हम थोड़ा इनएडिक्वेट बताएंगे, अगर 12 यानी 10-12 से नीचे है तो डिफिशियंसी बताएंगे, यानी कि विटामिन डी काफ़ी शरीर में कम है तो शरीर में नुकसान होने के चांसेस ज़्यादा है। तो नॉर्मली विटामिन डी के जो लेवल्स हैं वो 20 के ऊपर, इसमें अलग-अलग एक्सपर्ट्स की अलग-अलग राय है, कोई 30 टू 50 का नॉर्मल रेंज बताता है, कोई 20 टू 40 का नॉर्मल रेंज बताता है। परंतु जब विटामिन डी के लेवल शरीर के अंदर 60 के ऊपर यानी कि 100 के ऊपर अगर चले जाए तो हो सकता है टॉक्सिसिटी हो, विटामिन डी के ओवरडोज के जो साइड इफ़ेक्ट्स देखने मिल सकते हैं। इसलिए हमेशा विटामिन डी के लेवल्स 20 टू 50 के बीच में रखना सजेस्ट करते हैं सब डॉक्टर्स। 20 से नीचे है, 10 और 20 के बीच में है तो हम बोलेंगे कि कम है, इनएडिक्वेट है, तो इसको थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा। पर जब 10 या 12 से नीचे हैं, 5 टू 6 7, तो मानो कि इन डिफिशियंसी यानी कि सीवियर कमी है आपके शरीर में और विटामिन डी को तुरंत बढ़ाने की आवश्यकता होता है। इन बातों का ध्यान रखेंगे दोस्तों। दोस्तों, अब सबसे आखिरी बात, विटामिन डी लेवल्स हमने आपको बताया शरीर में 20 30 से लेके 40 50 लेवल्स तक होने चाहिए, नैनोग्राम्स पर एमएल तक होने चाहिए। परंतु जब विटामिन डी लेवल्स हमारे शरीर में मोर देन 100 नैनोग्राम्स पर एमएल हो जाते हैं तो शरीर के अंदर ओवरडोज और टॉक्सिसिटी देखने मिलती है। शरीर के अंदर कैसे लक्षण देखने मिलते हैं, जैसे कि फटीग, थकान रहना, वोमिटिंग, उल्टी उबाक होना, डायरिया होना, कॉन्स्टिपेशन होना, भूख बंद हो जाना, लैक ऑफ एपेटाइट होना, बोन लॉस हो सकता है, हड्डियों को नुकसान हो सकता है, मांसपेशियों को नुकसान हो सकता है, किडनी डैमेज हो सकता है और आपको हॉस्पिटलाइज भी होना पड़ सकता है, हॉस्पिटल में भर्ती भी होना होना पड़ सकता है। इसलिए एक्सपर्ट्स हमेशा कहते हैं, डॉक्टर्स ये एडवाइस देते हैं कि हमेशा Vitamin D आपको डॉक्टर्स के सुपरविजन में लेना चाहिए और अगर Vitamin D आप सप्लीमेंट्स लेना शुरू कर रहे हैं तो आपके Vitamin D levels पहले चेक कर लीजिए शुरुआत करने के पहले, और जब Vitamin D आपने ले लिया है दो महीने, तीन महीने, छः महीने, उसके बाद में वापस Vitamin D के लेवल्स चेक करिए before starting the treatment and after the starting, after ending the treatment, ताकि Vitamin D levels क्या हैं ये हमको मालूम रहे। दोस्तों, मोस्टली टॉक्सिसिटी देखने कम मिलती है, मगर ये हो सकता है, इस बात का भी ध्यान रखना है। दोस्तों, आज मैंने आपको Vitamin D levels हमारे शरीर में जब कम हो जाते हैं तो उनके लक्षण, कौन सी कौन सी ऐसे उपाय, दवाइयाँ हैं जिनसे हम इनको बढ़ा सकते हैं, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं, सारी जानकारी इस वीडियो में दी है। इस वीडियो को आप लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो कृपया इसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम ऐसे वीडियोस आपको और ला के दे सकें। दोस्तों, ये वीडियो मैंने खास आउटडोर में बनाया ताकि Vitamin D का इम्पोर्टेंस, सनलाइट का इम्पोर्टेंस और अच्छे से हम आपको समझा सकें। तो दोस्तों, मैं Dr Yogendra आवाज़ से आज्ञा लेता हूँ। नमस्कार, जय हिंद।